Hello guys welcome to new video H D video में आपको स्वागत है। तो कैसे हो आप लोग? तो गाइस आज बहुत दिन के बाद, बहुत दिन के बाद तो गाइस आज काफ़ी मज़ा भी आने वाला है क्योंकि आज मैं वो नहीं खेलने वाला हूँ जो रोज़ खेलता हूँ। आज खेलने वाला हूँ off roading कार। ओबियसली काफ़ी मज़ा आना चाहिए सबको मेरे साइड से। ओ भाई साहब बोलेरो देखो टॉप। ओ बोलेरो का ही तो मेरे को अच्छा लगता है गाइस कि ये पलटता नहीं है और एक तरह बदमाशी कति जहर होनी चाहिए, बदमाशी होनी चाहिए कति क्लासी। तो क्लासी में आता है बोलेरो। भाई साहब अब देखते हैं इसका पावर ये चढ़ पाता है यानी। ओ भाई रुक भी नहीं रहा यार, डायरेक्ट चढ़ गया, ये देख लो। ओ भाई साहब अभी दिखा दो आप लोगों को। ओ तो गाइस अभी इसको हम सबसे टॉप में चढ़ाने वाले हैं, सबसे टॉप वाले। तो यहाँ है सबसे टॉप, देखते हैं यहाँ चढ़, ओ पलटा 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 पलटा, बच गया यार, बच गया। तो गाइस बोलेरो बच चुका है, तो अभी चढ़ाते हैं। ओ चढ़ जा भाई, ओ भाई रुक रहा है यार। तो गाइस ये चढ़ाई कभी ज़्यादा है अगर मेरे हिसाब से देखे तो, क्योंकि आप साइड से देखोगे तब पता चलेगा कि देख लो भाई साहब ये सीधा चढ़ाई है यार, सीधा चढ़ाई। और बुलेरो इसे फोर बाई फोर तो है नहीं, ये फोर बाई टू है गाइस, फोर बाई फोर नहीं आता बुलेरो। तो बट कैसे लग रहा है आप लोग ज़रूर बताओ। ओ भाई साहब चढ़ चुका है, तो बुलेरो बन चुका है विनर। अब देखते हैं गाइस हमारे मशहूर टाटा सफारी। तो गाइस टाटा सफारी को लोग बोलते हैं कि पहले जब ये रोड पे चल रहा था तो सामने वाला आदमी बिना हॉर्न दिए साइड हो जा रहा था। तो देखते हैं बिना हॉर्न दिए साइड होने वाला गाड़ी चढ़ पाता है या नहीं अपना मंस्टर ट्रैक और off roading किंग में। तो चलो देखते हैं जल्दी से, काफ़ी मज़ा भी आने वाला है। बट इसमें एक दिक्कत है गाइस, ओ ओ भाई साहब क्या स्टॉपी मारा बे भाई साहब, जैसे केटीएम वगैरह में नहीं मारते हैं गाइस स्टॉपी, जैसे ऐसे घूम के भाई साहब इतना खतरनाक भी तो पहली बार देखा। तो गाइस मेरे मेरे साइड से सैल्यूट है टाटा सफारी को, क्योंकि भाई इतना खतरनाक स्टॉपी मारा, मेरा भी दिमाग घूम गया। तो अब ओ भाई साहब अब देखते हैं यहाँ चढ़ पाता है या नहीं। सबसे दमदार वाला चीज़ तो यहाँ है टाटा सफारी। बट यार पीछे से सट रहा है थोड़ा सा, तो सट रहा है थोड़ा सट रहा है, तो पता नहीं स्पीड में लाना पड़ेगा या फिर क्या, समझ में नहीं आ रहा है इसको।
बस एक बार सटे ना यार, आराम से हो जाए तो ठीक है। देख लो ये सट रहा है थोड़ा थोड़ा, बट आराम से करके देखते हैं, शायद सटे ना। वन टू गो अच्छा इधर साइड से चढ़ा के देखते हैं गाइस, साइड से शायद तक हो जाए हो जाए, हो गया हो गया। ओ भाई साहब चढ़ जाएगा अब तो टाटा सफारी। ओ भाई बिना रुके चढ़ रहा है यार। ओ भाई ये भी गाइस फोर बाई फोर नहीं है, ये भी फोर बाई टू है। कभी आप लोगों को लग जाए कि ये फोर बाई फोर है, फोर बाई फोर नहीं है, फोर बाई टू है। बट थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है क्योंकि गाइस इतना बड़ा एक्स भी है तो थोड़ा सा दिक्कत होगा क्योंकि four by four, four by four नहीं है। तो गाइस अब देखते हैं हमारे mister Scorpio N is the performance. I am Indian the boss.
तो देखते हैं इंडियन बॉस को। भाई साहब ओ जाते जाओ जाते जाओ,
काफ़ी तगड़ा वाला। तो गाइस इसका भी स्टॉपी चेक करने वाले हैं हम, शायद तक स्टॉपी लग जाए इतना बड़ा एक्सयूवी में। मैं तो सोच रहा हूँ कहीं ये पलट ना जाए क्योंकि इसका स्पीड है 180, बट नहीं हुआ ये ऐसा कुछ सीन। तो यहाँ से चलो भाई साहब, ओ पेड़ को चीर दिया का समय से। ओ बेटे यहाँ से जाते हैं सीधा सीधा, बस हो गया हो गया। अरे यार टॉप वाला, हाँ ये रहा ये। और गाइस ये है फोर बाई फोर। अब देखते हैं इसका पावर। फोर बाई टू तो हमने करा लिया, अब चलेगा फोर बाई फोर। ओ भाई इसको तो बैक भी करना नहीं पड़ा, एकदम सीधा। देख रहे हो कितना चढ़ाई है, पूरा सीधा चढ़ाई है गाइस, सीधा।
बट ये फोर बाई फोर है तो इसको कुछ दिक्कत ही नहीं हुआ। अब फिर भी गाइस सीधा चढ़ाई है तो थोड़ा मोड़ा दिक्कत होना चाहिए, बट ये हुआ नहीं।
तो ये मेरे को मस्त लगा स्कॉर्पियो का, बट थोड़ा सा पीछे जाने का वो कर रहा है गाइस, क्योंकि ये टायर off roading वाला नहीं है ना, ये रोडों वाला टायर लगाया है हमने। और व्हील्स भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, off roading के लिए चाहिए छोटा रिंग बड़ा टायर, यानी कि छोटा व्हील्स बड़ा टायर। अब देखते हैं गाइस आप लोगों का मिस्टर लेजेंडर, तो बाप बाप होता है वाला सीन में तो आप देखे ही होगे। तो अब देखते हैं बाप बेटा का क्या हाल करता है, या तो आज ये बनेगा बेटा या फिर बनेगा बाप, दोनों में से कोई एक ही।
तो देखते हैं कौन बनता है बाप कौन बेटा है बेटा। और गाइस मेरे नंबर में तीन है, यानी कि एक हो गया थार, एक हो गया स्कॉर्पियो, एक हो गया ये लेजेंडर। तो देखते हैं कौन बनता है बाप, क्योंकि स्कॉर्पियो भी थोड़ा सा दिक्कत तो किया था।
अब देखते हैं लेजेंडर कुछ कर पाता है या नहीं। वैसे मेरे को तो लग रहा है ये दिक्कत नहीं करेगा ज़्यादा, बट लग तो ये भी रहा है कि ये दिक्कत करेगा क्योंकि ये हाथी जैसे बड़ा है गाइस।
क्योंकि हाथी को उतरने में दिक्कत होता है और चढ़ने में भी थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, बट इसमें नहीं होना चाहिए। ओ भाई साहब, ओ कितना ख़तरनाक लगता है यार इंडेवर।
क्या बोलते हैं गाइस, थोड़ा सा रेंज रोवर सी लुक आता है। ओ भाई चढ़ गया यार, ये बेटा ही बनेगा
मेरे ख्याल से तो, क्योंकि गाइस इतना रुक रुक के चढ़ रहा है यार, देख लो अभी चला फिर रुका, फिर चला फिर रुका गाइस। और मैं एक्सीलेटर नहीं छोड़ा हूँ ना, इधर देख लो, ये नहीं बोलना बाद में कि आप इस प्ले इस सिलेक्टर छोड़ दिए। ये देखो चढ़ रहा है रुक रहा है, चढ़ रहा है रुक रहा है, चढ़ रहा है रुक रहा है, ये कोई चढ़ाई है? ओ भाई यार ये तो रुक रुक के चढ़ रहा है,
पक्का ये बेटा बन गया। तो गाइस अब देखते हैं बाप का एंट्री होने वाला है। ये देख लो, ये तो रुक रुक के चढ़ रहा है, जबकि ये फोर बाई फोर है गाइस, फोर बाई फोर। वैसे बिग डैडी मेरे ख्याल से जीत चुका है, हर लेजेंडर नहीं जीतता नहीं जीता है। अब ये देखते हैं, मेरे को तो लग रहा है बाप का किराएदार
किएदार। ओ भाई सब देखते हैं अब इसका एंट्री क्या होता है। हम्म, जाने दो फुल स्पीड। ओ भाई गाइस इसका टॉप स्पीड 180 है। अब देखते हैं इसका स्टॉपी। ओ ओ my God
guys, पांच पलटी हुआ। देखते हैं अब ये बिग डैडी का बाप बन सकता है या नहीं। ओ बेटे चल जा चल जा चल जाओ, कहाँ से जाएगा एंट्री? एंट्री कहीं से भी हो, धमाल होनी चाहिए। ओ यार
देख लो गाइस, छोटा गाड़ी का ही दिक्कत है, नाम लेते ही दुश्मन हाजिर वाला हो जाता है। ओ भाई बैक में ही ले जाऊंगा। ओ तो गाइस यहाँ से चढ़ाना अपने को, तो अब देखते हैं यहाँ चढ़ पाता है या नहीं। या, या तो वन टू गो। ओ भाई बट रुक तो ये भी रहा है यार, ये देख लो।
तो guys big daddy big daddy होता है, यानी कि बाप बाप होता है। तो आप लोगों को भी पता चल गया होगा कि बाप कौन है। तो बाप बना है Scorpio N of big daddy, क्योंकि थार भी देख लो और लेजेंडर तो सबसे थ्री वाला है और थार आया टू में। तो गाइस कमेंट करके जरूर बताओ।